आज की रात UP Yoddhas और Haryana Steelers के बीच हुई एक थ्रिलिंग टक्कर। ये मैच था लो स्कोरिंग, लेकिन इंटेंसिटी का लेवल बिल्कुल हाई था। दोस्तों, क्या आप तैयार हो इस धमाकेदार मैच की highlights देखने के लिए? चलिए शुरू करते हैं। मैच की शुरुआत ही धमाल से हुई। हरियाणा के संजय ने भवानी राजपूत को डू और डाई रेड में टैकल किया। संजय की एनर्जी और स्ट्रेटजी के साथ हरियाणा ने अर्ली लीड बना ली थी। विनय का डिफेंसिव स्किल का जलवा भी दिखाई दिया जब उसने यूपी के भरत को डू और डाई रेड में टैकल करके हरियाणा को और भी एडवांटेज दिलाया। इस मैच में हरियाणा के रेडर्स और डिफेंडर्स ने बराबरी से धमाका किया था, लेकिन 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 यूपी ने भी पीछे रहने का कोई प्लान नहीं बनाया था। भारत ने एक सुपर रेड मार के तीन बड़े टच पॉइंट ले लिए। भारत के इस पावर पैक मूवमेंट ने यूपी को कमबैक करने के लिए मजबूर कर दिया। दोस्तों, संजय ने यूपी के रेडर्स को चेज कंटिन्यू रखा और एक सुपर टैकल के साथ हरियाणा की लीड को इंटैक्ट रखा। संजय की इस गेम में high fight tackle success story तो बन चुकी थी। मैच के फाइनल मिनट्स में तो टेंशन अपने पीक पर था। विनय ने क्लॉक रोल करके यूपी को टाइम आउट का मौका नहीं दिया और एंड में हरियाणा ने अपने 2 पॉइंट लीड मेंटेन कर लिया। यूपी ने भी अपने बेस्ट रेडर्स को डिप्लॉय किया और गगन गौड़ा और भवानी राजपूत ने फाइनल सेकंड्स में भी हरियाणा के डिफेंस को चैलेंज करने की पूरी कोशिश की, लेकिन हरियाणा के आयरन वॉल डिफेंस को क्रैक करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था दोस्तों। और ऐसे हुआ खत्म ये low scoring thriller. Haryana Steelers ने 30-28 के स्कोर के साथ मैच अपने नाम कर लिया। दोनों टीमों ने धमाल मचाया और हम भी नेक्स्ट गेम में ऐसे ही एक्शन के लिए एक्साइटेड रहेंगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये मैच highlights? कमेंट में जरूर बताएं। फेवरेट मोमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इन the comment section. प्यार भेजिए दोस्तों, कुछ तो कमेंट कीजिए कैसे लगी आज की कमेंट्री और ये मैच की highlights. Love you guys, take care, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट kabaddi match में।